Hi guys, welcome back to my channel Richesh Mehra vlogs और मैं हूँ रिचा। तो आज के vlog की स्टार्टिंग कर रही हूँ मैं सुबह सुबह से। अभी बज रहे हैं सुबह के नौ। हमारे दुर्ग में आज सुबह से बिल्कुल भी धूप नहीं निकली है, बहुत ही ज़्यादा ठंडा ठंडा सा मौसम है। दरवाज़ा खोलने के बाद मुझे समझ आया कि बाहर बहुत ही ज़्यादा ठंडी ठंडी सी हवा चल रही है। आप देख सकते हैं कि बादल देखने से ऐसा लग रहा है जैसे कि शाम हो रही है, सुबह है ये तो बिल्कुल समझ ही नहीं आ रहा है। मैंने कल शाम को कपड़े धोए थे, मुझे पता ही नहीं था कि आज धूप नहीं निकलने वाली है, तो मैं ये सोच रही थी कि मैं ऊपर छत पे कपड़े डालूँ या ना डालूँ। मैंने आप लोगों को नहीं दिखाया था कि मैंने गमला छत पे कैसे रखा हुआ है, तो बस मैंने गमले ऐसे ही रख दिए हैं छत पे और बस मुझे वेट है कि बीज से कब पौधे निकलेंगे। हवा तो बहुत ही ज़्यादा तेज़ चल रही थी। आप देख सकते हो कि जैसे जैसे मैं कपड़े सुखा रही वो कितना ज़्यादा कपड़ा उड़ रहा था। तो मुझे लगा कि हवे से तो कम से कम कपड़े सूख ही जाएंगे। कपड़ा सुखाने के बाद मैं आ गई किचन में, क्योंकि किचन का भी हाल मैंने बेहाल करके रखा हुआ था। फिर जल्दी जल्दी से मैंने किचन का प्लेटफॉर्म क्लीन किया, जितने भी रात के बर्तन थे वो मैंने जल्दी जल्दी से धोए। और पानी भी इतना ज़्यादा ठंडा था ऊपर टंकी का कि मेरे हाथ भी बहुत सुन्न हो रहे थे, मुझे लग ही नहीं रहा था कि मैं बर्तन को टच कर रही हूँ। बर्तन धोने के बाद लगाना था मुझे झाड़ू पोछा। सारे घर के काम ख़त्म करके मैं चली गई नहाने के लिए और नहाने के आने के बाद मैंने किया पूजा पाठ। पूजा करने के बाद अब विंटर आ चुका है तो अपनी स्किन का कुछ ज़्यादा ही ध्यान रखना पड़ेगा, इसलिए मॉइस्चराइज़र लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसलिए मैंने अपने फेस को बहुत ही अच्छे से मॉइस्चराइज़ किया। तो सबसे पहले अप्लाई किया मैंने टोनर। टोनर लगाने के बाद मैंने कुछ ड्रॉप्स सीरम की लगाई अपने फेस पे और बहुत ही अच्छे से अपने फेस पे ऑब्ज़र्व होने दिया। विंटर पे अपने फेस को बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रखने के लिए, अपनी स्किन को बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रखने के लिए आप मॉइस्चराइज़र और कोल्ड क्रीम लगाना तो बिल्कुल भी अवॉइड मत कीजिए। जितना ज़्यादा आप अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़र कर सकते हैं आप उतना अच्छे से अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़र कीजिए ताकि आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट रहे। अगर मैं अपना फेस वॉश भी करती हूँ दिन भर में और मुझे फेस पे कुछ भी नहीं लगाना रहता, बट फिर भी मैं मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगा लेती हूँ। उसके बाद यहाँ पर अप्लाई कर रही हूँ मैं सिंदूर। सिंदूर लगाने के बाद मैं लगाने वाली हूँ छोटी सी बिंदी। बिंदी लगाने के बाद मैं लगाने वाली हूँ लिप बाम, क्योंकि लिप बाम भी विंटर के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। और गाइज़ मैं आपको बता दूं कि लिप बाम मैं सिर्फ विंटर पे नहीं लगाती, मैं हमेशा ही लिप बाम लगाते रहती हूँ।
जब आप लिपस्टिक लगाते हो अपने लिप्स पर तो आप लिपस्टिक लगाने से पहले भी लिप बाम यूज़ कर सकते हो, जिससे कि लिपस्टिक के कारण जो ड्राइनेस आ जाती है लिप्स पर वो नहीं आएगी। मैंने भी पहले लिप बाम लगाया, उसके बाद मैंने लगा ली है हल्की सी लिपस्टिक। जब मुझे बाहर जाना होता है तभी मैं मेकअप करती हूँ, अदरवाइज़ मैं दिन भर घर पे ऐसे ही रहना पसंद करती हूँ। मुझे सिंपल रहना बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तैयार होने के बाद मुझे लग गई बहुत ही ज़्यादा भूख, तो मैंने बनाया अपने लिए चाय। और चाय के साथ आप देख सकते हो कि ये आलू का पराठा है। मैंने आराम से बैठकर अपना नाश्ता किया। उसके बाद खाना बनाने का टाइम हो चुका था, तो मैंने सोचा कि मैं जल्दी जल्दी से सब्जियां भी काट लेती हूँ। और आज बनाने वाली हूँ मैं गोभी आलू मटर की सब्ज़ी। अगर आप लोगों को गोभी मटर आलू की सिंपल सी रेसिपी चाहिए तो आप लोग मेरे रीचा मेहरा शॉर्ट चैनल पे जाके देख सकते हैं, उस पे मैंने अपलोड कर दिया है। यहाँ पर जो गोभी के जो पत्ते हैं वो मैं अलग करके रख रही हूँ, क्योंकि नेक्स्ट डे मैं गोभी के पत्ते की सब्ज़ी बनाने वाली हूँ चना दाल के साथ। वो भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है और उसकी भी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। अगर आप लोगों को गोभी भाजी की भी रेसिपी चाहिए होगी तो आप लोग मेरे रीचा मेहरा शॉर्ट चैनल पे जाके देख सकते हैं, जो कि मैं कल बनाने वाली हूँ और कल ही मैं अपलोड कर दूँगी। गोभी भाजी की रेसिपी बहुत ही ज़्यादा इजी होती है और खाने में उतनी ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी होती है। आजकल की जो गोभी आती है उसमें ग्रीन कलर के कीड़े होते हैं, तो इसीलिए गोभी को बहुत ही अच्छे से चेक करना बहुत ज़रूरी होता है। इसलिए गोभी को कट करने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है, क्योंकि मैं गोभी को बहुत ही अच्छे से चेक करके बनाती हूँ। घर में करी पत्ता लगाने का यही फ़ायदा होता है कि जब भी आपको ज़रूरत होती है आप जाके तोड़ सकते हो। तो मुझे भी अचानक से याद आया कि फ्रिज में तो करी पत्ता है ही नहीं, तो मैं गई तुरंत छत पे और मैंने दो चार पत्तियाँ तोड़ ली। करी पत्ता का तो अपना ही अलग टेस्ट होता है। फिर मैंने जल्दी जल्दी से बनाई सब्ज़ी और मैंने एक साइड बनाया जल्दी से राइस। मुझे तो गोभी मटर आलू की सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप लोग भी प्लीज़ मुझे बताना कि आप लोगों को गोभी मटर आलू की सब्ज़ी कैसी लगती है। और सब्ज़ी बनके हो चुकी है रेडी, जो कि दिखने में कुछ इस तरीके से लग रही है। खाना खाने के बाद मैं सो गई थी और अभी का टाइम हो रहा है शाम के साढ़े पाँच बजे का, जो कि आप देख सकते हो कि बहुत ही ज़्यादा रात दिख रही है, बट ये शाम का टाइम था। सो कर उठने के बाद मुझे तो ऐसा लग रहा था कि मैं रात में उठ रही हूँ। फिर मैंने हाथ मुंह धोकर दिया बत्ती किया। पूजा करने के बाद फिर से हो गया हमारा चाय का टाइम। मैं चली गई किचन में अपने हस्बैंड के लिए चाय बनाने के लिए। यहाँ पर चढ़ाई हुई है मैंने चाय।
और दूध सिर्फ इतना सा ही बचा था, तो मैंने सोचा कि मैं चाय बनाकर ये दूध में ही छान दूंगी और जिसके बाद ये हो जाएगी दूध चाय। तो बन गई है हमारी चाय।
हाय गाइस, अभी बज रहे हैं रात के 10 और दिन भर से जितने भी मैंने vlog बनाया था उसमें मैं कुछ बोल नहीं रही थी। आसपास में बहुत ज़्यादा आवाज़ें आ रही थी जिसके कारण मैं कुछ भी बोल रही थी तो बहुत ज़्यादा हौच पौच हो रहा था। तो मैंने सोचा कि मैं ऐसे ही रिकॉर्ड कर लेती हूँ। और अभी बनाए हैं मैंने बहुत सारे शॉर्ट्स, बहुत सारी रील्स, मैंने आप लोगों के साथ रेसिपी भी शेयर करी है। और जिनको भी गोभी आलू मटर की सिंपल सी रेसिपी चाहिए वो मेरे रीचा मेहरा शॉर्ट चैनल पे जाके देख सकते हैं, मैं उस चैनल पे अपलोड करूँगी। मैंने क्लेचर अभी किया था और पूरा बाल खुल गया। तो आज का vlog मैं यहीं पे एंड करती हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट vlog में। तो please do like, comment, share and subscribe to my YouTube channel which is Richesh Mehra vlogs. Bye guys.